Radio Hindustan.
Vande Mataram radio Hindustan, R J Rajni लेकर आई आपके लिए। shivling par kyu nahi chadhaye जाते तुलसी, केतकी और चंपा के फूल, आइए बताते हैं आपको। शिव पूजा का महीना सावन शुरू हो गया है। सावन में की गई पूजा से भक्तों की मनोकामनाएं जल्दी पूरी हो जाती हैं। जो लोग विधि विधान से शिव पूजन नहीं कर पाते, अगर वे सिर्फ जल और बिल्व शिवलिंग पर चढ़ा देंगे तो उन्हें पूजा का पूरा फल मिल सकता है। शिवजी को कई चीज़ें चढ़ाई जाती हैं, जैसे जल, बिल्व, धतूरा, आंकड़े का फूल, गुलाब, अबीर, दूध, दही, घी, शहद आदि। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जिन्हें शिवजी को नहीं चढ़ाना चाहिए। शिवलिंग पर तुलसी, चंपा और केतकी के फूल नहीं चढ़ाने चाहिए। आइए बताते हैं आपको आखिर क्यों शिवजी को तुलसी नहीं चढ़ाई जाती। पुराने समय में तुलसी का नाम वृंदा था। वृंदा का विवाह एक दैत्य से हुआ था। इस दैत्य का नाम शंखचूड़ था। कहीं कहीं इसका नाम जालंधर भी बताया गया है। दैत्यराज ने देवताओं को पराजित कर दिया था। कोई भी देवता उसे मार नहीं पा रहा था। वृंदा पतिव्रता थी, इसी वजह से शंखचूड़ अजय हो गया था। उस समय भगवान विष्णु ने तुलसी का पतिव्रत भंग कर दिया। इसके बाद शिवजी ने शंखचूड़ का वध कर दिया। जब ये बात वृंदा को मालूम हुई तो वृंदा ने विष्णु जी को पत्थर बन जाने का श्राप दे दिया। विष्णु जी ने वृंदा का श्राप स्वीकार कर लिया था। शालिग्राम विष्णु जी का ही पत्थर स्वरूप है। तब विष्णु जी ने तुलसी को बताया कि मैं तुम्हारा जालंधर से बचाव कर रहा था, अब मैं तुम्हें श्राप देता हूँ कि तुम लकड़ी की बन जाओ। इस श्राप के बाद वृंदा कालांतर में तुलसी का पौधा बन गई। शिव जी की पूजा में तुलसी की जगह बेलपत्र चढ़ाए जाते हैं, क्योंकि तुलसी श्रापित है। दूसरा, शिव जी की पूजा में तुलसी पत्र इसलिए भी नहीं चढ़ाया जाता क्योंकि वे भगवान श्री हरि की पटरानी हैं और तुलसी जी ने अपनी तपस्या से भगवान श्री हरि को पति के रूप में प्राप्त किया था। भगवान शिव को फूल चढ़ाना न सिर्फ शुभ माना गया है, बल्कि इसका अपना महत्व भी है। बहुत से लोग भगवान शिव के बहुत बड़े भक्त हैं, लेकिन वे यह नहीं जानते कि भोलेनाथ को कौन से फूल चढ़ाने चाहिए और कौन से नहीं। हिंदू धर्म के मुताबिक भगवान शिव को चंपा के फूल बहुत पसंद हैं, लेकिन उन्हें यह फूल अर्पित नहीं किया जाता। इसके अलावा भोलेनाथ को केतकी का फूल भी अर्पित नहीं किया जाता। आइए बताते हैं आपको शिवजी को चंपा का फूल क्यों नहीं चढ़ाया जाता। पौराणिक कथाओं के अनुसार एक ब्राह्मण अपनी बुरी इच्छाओं के लिए चंपा का फूल तोड़ रहा था, लेकिन नारद जी ने जब वृक्ष से पूछा कि क्या किसी ने उसके फूल तोड़े हैं, तो उसने इनकार कर दिया। मगर नारद जी को सच्चाई पता चल गई।
वही ब्राह्मण चंपा के फूलों से भोलेनाथ की पूजा करके राजा बन गया और लोगों को प्रताड़ित करने लगा। जब नारद जी ने भगवान शिव से पूछा कि उन्होंने ब्राह्मण को वरदान क्यों दिया, तो भोलेनाथ ने कहा कि जो भी मेरी चंपा से पूजा करता है मैं उसकी हर इच्छा पूरी करता हूँ। इसके बाद नारद जी ने वापस जाकर चंपा के वृक्ष को श्राप दे दिया कि उसके फूल कभी भी भगवान शिव की पूजा में स्वीकार नहीं किए जाएंगे, क्योंकि उसने झूठ बोला है। बस तभी से भगवान शिव को चंपा के फूल नहीं चढ़ाए जाते। केतकी का फूल भगवान शिव को क्यों नहीं चढ़ाया जाता, आइए बताते हैं आपको। शिव पुराण के अनुसार एक बार भगवान विष्णु और भगवान ब्रह्मा जी में विवाद हो गया, दोनों में से कौन बड़ा है। इस बात का फैसला करने के लिए उन्होंने भगवान शिव को न्यायकर्ता बनाया और तभी एक ज्योतिर्लिंग प्रकट हुआ। भगवान शिव ने कहा कि जो भी शिवलिंग का आदि और अंत बता देगा वही बड़ा होगा। भगवान विष्णु ज्योतिर्लिंग को पकड़कर ऊपर अंत और भगवान ब्रह्मा नीचे आदि का पता लगाने गए, मगर जब भगवान विष्णु को अंत का पता ना चल सका तो वह वापस आ गए। लेकिन भगवान ब्रह्मा केतकी के फूल को साक्षी बनाकर भगवान शिव के पास पहुंचे और कहा कि उन्होंने आदि ढूंढ लिया है। उन्होंने केतकी के फूल से झूठी गवाही दिलवाई। ब्रह्मा जी के झूठ पर भगवान शिव क्रोधित हो गए और उनका एक सिर काट दिया। उसके बाद से ही भगवान ब्रह्मा पंचमुख से चार मुख वाले हो गए। क्योंकि भगवान ब्रह्मा के झूठ में केतकी के फूल भी शामिल थे, इसलिए उन्हें भगवान शिव की पूजा में अर्पित नहीं किया जाता। बने रहे हमारे साथ रेडियो हिंदुस्तान पर। सबको सिखाएं, पेड़ लगाएं, सबको सिखाएं, जल बचाएं।
Radio Hindustan.